Hello everyone, welcome back to this channel Padhaku Log. My name is C S Payal Popli and हम पढ़ रहे थे क्लास 12th का Business Studies का एनसीईआरटी बुक। इसमें हम पांच चैप्टर्स ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। फिलहाल हमारा चल रहा है Chapter नंबर 6 जो कि है Staffing. I hope आप सभी ने प्रीवियस वीडियोस देख ली होंगी, लेकिन अगर किसी भी स्टूडेंट की कोई भी वीडियो रहती है तो प्लेलिस्ट का लिंक लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके देख लीजिए। 12th class का Business Studies का पूरा सिलेबस मैं इस चैनल Padhaku Log पे कवर करने वाली हूँ, सो कोशिश करिएगा कोई भी वीडियो स्किप ना हो। चलिए अब बात करते हैं कि आज इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं दैट ये वीडियो हमारे इस Chapter की लास्ट वीडियो होने वाली है एंड नेक्स्ट वीडियो से हमारा नेक्स्ट Chapter स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, ये वीडियो हमारी होगी लास्ट टॉपिक के बारे में जो कि है training methods. हाँ, ये है इस Chapter का लास्ट टॉपिक, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे काफी बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो हर एक मेथड को बहुत ही अच्छे से समझिएगा ताकि हर तरह की केस स्टडीज के आंसर आप अच्छे से कर पाएं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि कितने मेथड्स होते हैं ट्रेनिंग के। तो देखिए, कुछ ज्यादा नहीं, बस दो मेथड्स होते हैं ट्रेनिंग के। पहला होता है on the job method और दूसरा होता है off the job method. अब थोड़ा बहुत आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा, लेकिन और ज्यादा क्लैरिटी के लिए हम लेंगे बेसिक एग्जाम्पल्स इन्हें समझने के लिए। ठीक है, तो एग्जाम्पल के लिए क्या करना है तुम्हें, तुम्हें याद करने हैं अपने नाइन्थ टेंथ के डेज। नाइन्थ टेंथ इसलिए बोल रही हूं क्योंकि इस टाइम पे तुम साइंस पढ़ा करते थे, जो अब तुम नहीं पढ़ रहे हो, राइट। तो साइंस की जो क्लासेस होती थी ना, वो दो तरह की क्लासेस होती थी। नाइन्थ टेंथ में कई बार तो साइंस की क्लास टीचर क्लास में ही आपको पूरा का पूरा पढ़ाने का काम कर दिया करते थे। लाइक वो आपको क्लासरूम में ही बैठे बैठे बता देती थी कि H2 को O से ऐड करेंगे तो वाटर बन जाएगा। अब साइंस के फॉर्मूलाज में मुझे बस एक यही फॉर्मूला याद था जो मैंने चिपका दिया यहाँ पे। अब देखो, क्लास में बैठे बैठे विदाउट एनी एक्सपेरिमेंटेशन आपको बता दिया गया कि अगर H2 को O से मिलाएंगे तो वाटर बन जाएगा। क्या आपने यहाँ पे कुछ भी प्रैक्टिस किया? नहीं किया। कोई इंसान था जो आपको बता रहा था, आप थे वहां पे और आप वो चीज सीख रहे थे। ठीक है, और दूसरा सिनेरियो ये होता था कि साइंस टीचर आपको लेके जाया करते थे लैब्स में, वहां पे आपको प्याज का छिलका उठा के और उसको माइक्रोस्कोप पे रख के आपको पता नहीं क्या झिल्ली अलग-अलग चीज की पता नहीं क्या-क्या दिखाया करते थे, मुझे याद भी नहीं है अच्छी तरह से। वहां आप एक्चुअली सीखते थे करते करते, वहां पे आप चीजें प्रैक्टिकली देखते थे, आपको पता लगता था कि हाँ, अगर H2 को O से मिला रहे हैं तो वाकई में वाटर बन रहा है, इस सॉल्यूशन को उस सॉल्यूशन से मिक्स करें तो वाकई में विस्फोट हो रहा है। कई बार तो हुआ ही था हमारी क्लास में।
तो यहाँ पे लैब में आपको हर एक चीज़ प्रैक्टिकली करके दिखाई जा रही है, आपको एक्चुअल उस सिनेरियो में रखा जा रहा है जहाँ पे आपको वो चीज़ एक्सपीरियंस करने को मिलेगी। यही दोनों तो होती हैं आपकी off the job method, on the job method. जब आपको वर्क प्लेस से दूर करके एक पर्टिकुलर रूम में या कहीं पे भी क्लास में बिठा के कुछ सिखाया जाए, कुछ बताया जाए, उसे हम बोलते हैं off the job method. मतलब यहाँ पे आप जॉब वाली प्लेस पे नहीं हैं, आप एक रैंडम प्लेस में हैं जो कि जॉब प्लेस से दूर है। Whereas on the job method में क्या होता है, आपको एक्चुअली वर्क प्लेस पे ही बिठा के सारी चीजें सिखाई जाती हैं, कराई जाती हैं और आपकी उसी से हो जाती है training. So on the job method में आप लैब्स का एग्जाम्पल ले सकते हैं, off the job method में आप क्लासरूम्स का एग्जाम्पल ले सकते हैं। सो ये यहाँ पे बोलते हैं there are various methods of training, they are broadly categorized into two groups. हैं तो बहुत सारे मेथड्स, लेकिन उनको कैटेगराइज किया गया है दो ग्रुप्स के अंदर। पहला ग्रुप है on the job method, दूसरा ग्रुप है off the job method. On the job method में ये बोलते हैं it refers to the methods that are applied to the work place while the employee is actually working. यहाँ पे एम्प्लॉय एक्चुअली काम कर रहा होता है। जैसे टीचर ने आपके हाथ में एच टू ओ दे दिया तो आपने दोनों को मिक्स करके देखा तो वो वाकई में क्या बन गया, वाटर बन गया। सो बेसिकली आप काम करते करते सीख रहे हैं, ठीक है। Whereas off the job method में क्या होता है कि आपको वर्क प्लेस से अलग प्लेस पे रखाया जाता है, वहां पे आपको चीजें सिखाई जाती हैं, वंस you are trained फिर आपको वर्क प्लेस पे लाया जाता है। अब आपके दिमाग में आएगा कुछ ट्रेनिंग on the job क्यों होती हैं और कुछ ट्रेनिंग off the job क्यों होती हैं। तो बेटा देखो, कई बार क्या होता है ना कि मशीनरी वगैरह बहुत महंगी होती है, वहां पे अगर आपको बिठा दिया गया और बोला चलो ट्रेनिंग कर लो, ठीक है, तुमने एक भी गलत बटन दबा दिया मशीन तो चली जाएगी। और अगर मान लो इम्पोर्टेड मशीन है तो, तो भैया और ज़्यादा वारे न्यारे हो जाएंगे, क्योंकि इम्पोर्टेड मशीन्स के तो फिर पार्ट्स भी बहुत मुश्किल से मिलते हैं। तो ऐसे में वो बोलते हैं कि अगर सोफिस्टिकेटेड मशीनरी वगैरह पे डील कर रहे हो तो बेटर है पहले इंसानों को उसके बारे में पूरी ट्रेनिंग दे दो, उसके बाद तुम उसे मशीन पे बिठाओ, ताकि वो अगर कुछ करे भी तो नुकसान नहीं हो बहुत ज़्यादा, ठीक है। वहीं पे कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि जॉब करते करते ही सिखाई जा सकती हैं, वो आपको वर्क प्लेस से दूर बिठा के नहीं समझाया जा सकता, तो बस उसके लिए on the job method होते हैं। चलिए, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि दो कैटेगरीज बनी हुई हैं जिसके अंदर बहुत सारे मेथड्स आते हैं। तो अब वो जो अंदर मेथड्स आते हैं ना, जहां से क्वेश्चंस पिक किए जाते हैं, अब हम उनके बारे में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम on the job training methods के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हमारा पहला मेथड है अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम।
अब माइट भी हो सकता है आपको सुनने में ये बहुत भारी भरकम लग रहा हो, लेकिन कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा इजी है। कुछ भी नहीं है इसमें। इसमें बस आपको इमेजिन करना है अपने यहाँ पे आने वाले प्लम्बर को। यूजुअली आपके घर में जब भी पानी की प्रॉब्लम जाती होगी, कोई भी टूटी वगैरह लीक कर रही होती होगी, तो आपके घर पे पेरेंट्स क्या करते हैं, प्लम्बर को बुलाते हैं ना। कभी आपने नोटिस किया है कि वो प्लम्बर कभी भी अकेला नहीं आता, हमेशा अपने साथ एक छोटा बच्चा लेके आता है। मतलब एक ऐसा इंसान लेके आता है जो उससे छोटा होता है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि पैसे तो आप प्लम्बर को देने वाले हो, उस छोटे इंसान को तो देने नहीं वाले हो, तो वो अपने साथ इस बच्चे को एक्चुअली लेके क्यों आता है? बहुत ही सिंपल सा रीजन है, उस बच्चे को वो सारी स्किल्स सिखाने के लिए जो प्लम्बर को ऑलरेडी आती हैं। माइट भी आपको दूर से देखने में लगे कि अरे ये तो सिर्फ टूल्स उठा उठा के दे रहा है, इसको कुछ आता थोड़ी ना होगा, ये तो बस हेल्प करने के लिए आया है, असिस्टेंस के लिए आया है। बट ऐसा नहीं होता। टूल्स उठा के देने के साथ साथ वो प्लम्बर द्वारा किए गए काम को भी सीख रहा होता है कि अगर पानी ऐसा बहे तो उसको फिक्स करने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं। ये सारी स्किल्स वो प्लम्बर के साथ रह रह के सीख रहा होता है। यही होती है आपकी अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम। यहाँ पे आप क्या करते हैं कि एक ट्रेंड वर्कर के साथ, एक मास्टर वर्कर के साथ मिलके काम करते हैं, उसकी मदद करते हैं एज अ ट्रेनी, और साइमल्टेनियसली आप वहां पे चीजें सीख रहे होते हैं। ऐसे लोग जो कि स्किल्ड जॉब सीखना चाहते हैं, लाइक प्लम्बर वाला काम, इलेक्ट्रिशियन वाला काम, आयरन वर्कर वाला काम, वो सारे लोग इस पर्टिकुलर वे के थ्रू ट्रेनिंग लेते हैं। तो नेक्स्ट टाइम किसी भी एसी रिपेयरिंग वाले इंसान को देखो तुम, प्लम्बर को देखो, इलेक्ट्रिशियन को देखो, जो अपने साथ एक बच्चे को लेके आया हो, समझ जाना वहां पे कि वो दे रहा है ट्रेनिंग उस इंसान को। चलिए अब बात करते हैं हमारे second on the job training method के बारे में, जो कि है Coaching. ये वर्ड आपने अक्सर सुना होगा, जब आपसे कोई सब्जेक्ट अच्छे से नहीं बनता होगा तो पेरेंट्स बोलते होंगे जाओ Coaching ले लो, सुना है ना? बट एग्जैक्टली मतलब क्या होता है इस टर्म का? देखो, अगर तुम मूवीज देखने के शौकीन हो तो अक्सर तुमने अगर किसी स्पोर्ट्स पर्सन की लाइफ पे बेस्ड कोई मूवी देखी होगी तो ये चीज नोटिस की होगी कि वो इंसान हमेशा क्या करता है, अपने लिए पहले एक ऐसा इंसान ढूंढता है जिसे वो एक्सपर्ट समझता है। क्रिकेट में भी ऐसा ही होता है, एक इंसान जिसको आपको लगता है कि हाँ ये तो क्रिकेट में एक्सपर्ट है, उसे बना देते हो आप कोच।
और फिर उसके अंडर आप चीजें सीखने लगते हो। जहां आप गलत जा रहे होते हो वो आपको टोकता है, जहां आपको उसकी मदद की जरूरत पड़ती है वो एडवाइस देने के लिए आता है, हेल्प करने के लिए आता है। जहां आपको लगता है कि हाँ अब कुछ टारगेट सेट करना है तो कोच के साथ मिलके आप टारगेट्स भी सेट करते हो। ये होता है एग्जैक्ट Coaching. Coaching का मतलब क्या है? एक ऐसा इंसान ढूंढना जो आपको लगता है कि एक्सपर्ट है और आपको गाइड कर सकता है, इंस्ट्रक्ट कर सकता है। उसके साथ मिलके आप क्या करते हो, गोल्स डिसाइड करते हो म्यूचुअली, देन उसके बाद लग जाते हो उन गोल्स को पूरा करने के लिए। साइमल्टेनियसली वो इंसान आपकी प्रोग्रेस को भी चेक करता रहता है, देखता है कि हाँ आपका बिहेवियर परफॉर्मेंस कैसे जा रहा है। अगर उसको लगता है कहीं कुछ गलत हो रहा है तो वो आपको टोकता भी है और एंड में वो आपको खुद की तरह एक्सपर्ट बना देता है, ऐसा बना देता है प्रो कि आप तो बस उस रणभूमि में जीत के ही आएंगे। सो बेसिकली यहाँ पे ग्रूमिंग की पूरी ड्यूटी किसकी होती है? कोच की होती है, और बस आपको अपनी तरफ से मेहनत करनी होती है। सो ऑर्गेनाइजेशंस में भी ऐसा ही होता है कि कोई ऐसा इंसान ढूंढ लिया जाता है जो एक्सपर्ट है और उसकी गाइडेंस में आप चीजें सीखते हैं। चलिए नेक्स्ट है आपका Internship Training. इसके लिए लेंगे हम एग्जाम्पल इस इंसान का, जानते ही होगे इसे तो, राइट? कौन है ये? ये है आपकी पायल मैम। बट क्या आप इस इंसान को जानते हो? ये कौन है? ये है मिस्टर अरविंद तिवारी। अब आप सोच रहे होंगे कि एग्जैक्टली कौन है अरविंद तिवारी, तो मैं आपको बताती हूँ। आप सभी को पता है कि आपकी पायल मैम कौन है, एक सीएस है, कंपनी सेक्रेटरी है। अब सीएस के लिए बनी हुई है एक ऑर्गेनाइजेशन आईसीएसआई। आईसीएसआई क्या बोलती है कि किसी भी इंसान को अगर सीएस बनना है तो उसको पेपर क्लियर करने के साथ-साथ किसी पीसीएस या फिर किसी कंपनी में सीएस के अंडर क्या करना पड़ेगा, ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी, काम सीखना पड़ेगा। तो आपकी पायल मैम ने ये पीसीएस अरविंद तिवारी जी के अंडर क्या किया था, अपनी ट्रेनिंग ली थी। जब इस तरह की ट्रेनिंग ली जाती है उसको हम बोलते हैं Internship Training. होता क्या है इसमें? इसमें बेसिकली एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो होते हैं उनके और बिजनेस फर्म कॉर्पोरेट्स के बीच में टाई अप होता है। आईसीएसआई वालों ने ये नॉर्म बना के रखा है कि आपको जाके सीखना पड़ेगा काम, तभी हम आपको मेंबरशिप देंगे।
तो यहाँ पे बोलते हैं educational institutions usually corporate houses के साथ क्या करते हैं, जॉइंट प्रोग्राम चलाते हैं, जिसमें बेसिकली पढ़ाने के साथ साथ बच्चे को प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस देने के लिए कॉर्पोरेट हाउसेज में भेजा जाता है या फिर कहीं पे ट्रेनिंग लेने के लिए भेजा जाता है। सो, कुछ ऐसा होता है Internship training में। सो नेक्स्ट टाइम अगर इसका नाम आए तो पायल मैम को याद कर लीजिएगा और साथ में हमारे पीसीएस सर को भी याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट है जॉब रोटेशन। जॉब रोटेशन जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है, यहाँ क्या होता है कि एक इंसान को पहले आप एक डिपार्टमेंट में रखते हैं, फिर थोड़े टाइम बाद ये एक्सपेक्ट करते हुए कि वो इंसान इस डिपार्टमेंट का सब कुछ सीख चुका है, आप उस इंसान को दूसरे डिपार्टमेंट में शिफ्ट कर देते हैं। फिर आप उस इंसान को उस डिपार्टमेंट में सीखने का मौका देते हैं। जब आपको लगता है कि हाँ ये यहाँ का भी काम सीख चुका है, फिर आप उसको दूसरे डिपार्टमेंट में शिफ्ट कर देते हैं। अब कई बार ऐसा भी होता है जॉब्स डिफरेंट हो जाती हैं, डिपार्टमेंट सेम रहता है, तो इट डजेंट मैटर कि डिपार्टमेंट चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, सिर्फ जॉब्स भी चेंज होंगी तब भी वो जॉब रोटेशन में ही काउंट किया जाएगा। सो बेसिकली पहले ऐसा इमेजिन किया जाएगा कि इस इंसान ने मार्केटिंग में रह के मार्केटिंग का काम सीख लिया, फिर एचआर में रह के एचआर का काम सीख लिया, फिर सेल्स में जाके सेल्स का काम सीख लिया और फिर परचेज में जाके परचेज का भी काम सीख लिया। तो इस प्रकार से ये इंसान क्या हो गया है, सर्वगुण संपन्न हो गया है। सो जॉब रोटेशन में बेसिकली आपकी जॉब को बार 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 बदला जाता है सो that आप हर तरह के काम को सीख सकें और आप ओवरऑल ग्रोथ कर सकें। आपको हर तरह के डिपार्टमेंट में हर तरह की जॉब करने के बारे में पता चले। और यहीं पे हमारे on the job training methods खत्म होते हैं। याद रखिएगा, हमने ये जितने भी मेथड्स पढ़े हैं ये सारे के सारे वो मेथड्स हैं जहां पे आप वर्क प्लेस पे बैठ के चीज़ों को सीख रहे हैं। चाहे जॉब रोटेशन के बारे में बात करिए, चाहे अप्रेंटिसशिप के बारे में बात करिए, इंटर्नशिप के बारे में बात करिए या Coaching के बारे में बात करिए, हर जगह जो ट्रेनी था वो काम करते करते सीख रहा था। लेकिन अब हम वो मेथड्स पढ़ेंगे जहां पे ट्रेनी काम वाली प्लेस से अलग हटके किसी प्लेस पे जाके ट्रेनिंग ले रहा है, चीजें सीख रहा है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं off the job training methods. Off the job training methods में जो पहला मेथड है वो है क्लासरूम लेक्चर्स या फिर कॉन्फ्रेंसेस। अब ये तो आई डोंट थिंक सो मुझे आपको समझाने की बिल्कुल भी ज़रूरत है, क्योंकि ये तो आप दिन रात एक्सपीरियंस करते हैं। जब आप अपने क्लासरूम में बैठते हैं, अलग-अलग सिचुएशंस के बारे में पता करते हैं, फिर उन सिचुएशंस में कैसे लोगों ने कोप अप किया, फिक्स किया, सॉर्ट किया चीज़ें, उन सब चीज़ों के बारे में जानते हैं। तो वहाँ पे क्या होता है, एक इंस्ट्रक्टर होता है जो आपको पूरी चीज़ें सिखाता है, समझाता है और आप बैठे-बैठे वहाँ पे उन सब चीज़ों को सुन के सीख रहे होते हैं।
So they say the lecture or conference approach is very adapted to conveying specific information, rules, procedures or methods. The use of audio, visual or demonstrations can often make a formal classroom presentation more interesting. एक क्लासरूम वाली प्रेजेंटेशन को और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाया जा सकता है एवीज के साथ या फिर डेमोन्स्ट्रेशंस के साथ। जैसे कभी-कभी प्रोजेक्ट वगैरह ला के आपके सामने रख दिया जाता है, उस पर आपको एक्सप्लेन कर दिया जाता है, तो उस दिन क्लास थोड़ी इंटरेस्टिंग सी लगती है ना, बिल्कुल वैसे ही होता है क्लासरूम लेक्चर्स में। नेक्स्ट है फिल्म्स। अब भाई देखो, कई बार क्या होता है ना, हम जो चीज़ें सुनते हैं ना हमें उतनी याद नहीं रहती, लेकिन जब उन चीज़ों को हम देखते हैं प्लस ऐसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स के साथ देखते हैं, कलरफुल बैकग्राउंड में देखते हैं, तो वो चीज़ें हमारे जहन में बैठ जाती हैं। फिल्म्स वही सारी चीज़ें हमारे जहन में बिठाने का काम करती हैं। फिल्म्स के थ्रू हम और ज़्यादा अच्छे से किसी भी कॉन्सेप्ट को सीख सकते हैं बिना एक्चुअली वर्क प्लेस पे जाए। सो फिल्म्स बेसिकली इस्तेमाल की जाती हैं कॉन्फ्रेंस डिस्कशंस के साथ, समटाइम्स अलग से भी की जाती हैं, ताकि ट्रेनीज को अच्छे से एक्सप्लेन किया जा सके कि उनसे क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है। नेक्स्ट है केस स्टडीज। अब भाई देखो, केस स्टडीज आपके लिए कोई नई बात नहीं है। Business Studies में तो आप केस स्टडीज रोज ही सॉल्व करते हो। क्या होता है एग्जैक्टली उसमें? उसमें आपको एक सिचुएशन दे दी जाती है, एक प्रॉब्लम बता दी जाती है और आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि जो भी आपने आज तक पढ़ा है Business Studies में या किसी भी सब्जेक्ट में, कैसे आप उस पढ़े हुई चीज़ के साथ इस चीज़ का सॉल्यूशन ला सकते हैं। जैसे आपको कोई भी एक रैंडम प्रॉब्लम दे दी कि बताइए अगर ऑफिस में ये चीज़ नहीं प्रॉपरली बैठ पा रही है तो क्या करना चाहिए, फिर आप बोलते हो फेयोल सर का ऑर्डर वाला प्रिंसिपल लगा लो तो चीज़ें सॉर्ट हो जाएंगी। तो वो क्या है, आपने ये चीज़ सीखी थी फेयोल सर के प्रिंसिपल्स में, आपने एक प्रॉब्लम देखी, आपने इस चीज़ को वहाँ पे फिट कर दिया। यही होता है केस स्टडीज़ में। आपको रियल लाइफ सिचुएशंस दी जाती हैं, आपको सिनेरियोज बना के बताए जाते हैं और फिर आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप उस चीज़ का सोल्यूशन दें। सो, इसमें ये बोलते हैं taken from actual experience of organisations, cases represent attempts to describe and accurately as possible real problems that managers have faced. ऐसी प्रॉब्लम जो कि एक्चुअली मैनेजर्स ने डे टू डे लाइफ में फेस की होती है, उसे आपके सामने पेश किया जाता है और आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि अगर आप मैनेजर होते हैं उन लोगों की जगह तो आप क्या करते। नेक्स्ट है कंप्यूटर मॉडलिंग। इसमें बेसिकली जो रियलिटीज़ होती हैं ना, मतलब जो एक्चुअल वर्क प्लेस पे प्रॉब्लम्स होती हैं या एक्चुअल वर्क प्लेस पे जैसे सिनेरियोज होते हैं, उसको कंप्यूटर मॉडल्स पे डाल दिए जाते हैं और फिर आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि चलिए सॉर्ट करिए इसे, चलिए देखिए कैसे आगे ये बढ़ेगा।
और आप फिर कंप्यूटर्स की मदद से ही उसे फिक्स करते हैं, कंप्यूटर की मदद से ही उसे आगे बढ़ाते हैं। इससे फ़ायदा ये हो जाता है कि रियल लाइफ में जो आप गलतियां करके हैवी नुकसान करा सकते थे ऑर्गेनाइजेशन का, वो नहीं होगा। बस आप क्योंकि सीख रहे हैं, that to सस्ते वे में सीख रहे हैं, तो भैया अच्छे से सीख भी जाएंगे बिना ऑर्गेनाइजेशन का नुकसान किए। नेक्स्ट है आपका vestibule training. अब ये वाला ट्रेनिंग मेथड बहुत अच्छे से समझिएगा क्योंकि maximum time off the job training method में से यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या आपने कभी कार ड्राइविंग सीखी है? कार ड्राइविंग जब हम किसी पर्टिकुलर अच्छी ऑर्गेनाइजेशन से सीखते हैं तो वो पता है क्या करते हैं, वो स्टार्टिंग के तीन दिन आपको एक्चुअली गाड़ी पे काम नहीं करवाते या गाड़ी पे गाड़ी सिखाते नहीं हैं। वो आपको एक मशीन उनके पास बनी होती है उसके ऊपर, मतलब वो प्रॉपर गेमर्स वाली मशीन नहीं होती, वैसे ऐसे डिफरेंट डिफरेंट स्क्रीन्स लगी होती हैं उसके सामने, आपको आपके हाथ में एक वो दे दिया जाता है स्टेयरिंग और आपको ऐसे छोटी सी एरिया में बिठा दिया जाता है। स्क्रीन्स पे कुछ प्ले होता रहता है, रोड्स बनी रहती हैं, माउंटेन्स बने रहते हैं और स्टेयरिंग की मदद से आपको चलाना होता है। नीचे ब्रेक दिया होता है तो आपको जब लगता है कि यहाँ पे मैं ब्रेक लगाऊंगा, अगर एक्चुअल सिनेरियो में मैं यहाँ पे गाड़ी चला रहा हूँ तो आप ब्रेक लगाते हैं। और इस प्रकार से आप वर्क प्लेस से, मतलब गाड़ी से बहुत दूर होके भी गाड़ी का पूरा पूरा एहसास ले सकते हैं। यूजुअली पायलट्स लोग भी ये चीज़ फेस करते हैं, डायरेक्टली उन लोगों के हाथ में हेलीकॉप्टर्स या प्लेन्स नहीं दे दिए जाते हैं। पहले उन्हें ऐसी एक मशीन जो कि बनाई जाती है हूबहू बिल्कुल प्लेन्स की तरह या फिर हेलीकॉप्टर्स की तरह, उस, उस पर्टिकुलर मशीन में बिठाया जाता है एक एहसास देने के लिए। और वंस आप बहुत अच्छे से समझ जाते हैं चीज़ों को, आपको बहुत अच्छी पकड़ बन जाती है चीज़ों की, फिर आपको एक्चुअल वो वाली चीज़ पे, मतलब कार पे, प्लेन पे, हेलीकॉप्टर पे बिठाया जाता है और वहाँ का एहसास दिया जाता है। तो vestibule training में हम क्या करते हैं, मशीन जैसा हूबहू एक मशीन बनाते हैं जो कि एक्चुअल मशीन नहीं है, बस दिखता उसकी तरह है। उस मशीन पे आपको अच्छे से सिखाया जाता है, पहले बताया जाता है कि देखो ये मशीन है, इसमें ये बटन इसलिए काम आता है, ये बटन इसलिए काम आता है, ये बटन इसलिए काम आता है और ये बटन इसलिए काम आता है, ताकि आप समझ जाएं कि जब आप वर्क प्लेस पे जाएंगे और ऐसी मशीन देखेंगे तो आपको पता होगा इस वाले बटन से क्या होता है, इस वाले बटन से क्या होता है, इस वाले बटन से क्या होता है। And that's what we call vestibule training. ये यूजुअली तब अप्लाई की जाती है जब आपको बहुत ही सोफिस्टिकेटेड मशीनरी या इक्विपमेंट पे काम करना होता है। ऑब्वियसली आप महंगी मशीनरी पे नॉर्मली तो किसी इंसान को नहीं लेके जाओगे ना, पहले आप उसको सस्ती चीज़ों पे सिखाओगे, राइट। लास्ट है आपका off the job training methods में प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन। यहाँ पे इंफॉर्मेशन को छोटे छोटे मीनिंगफुल यूनिट्स में बांटा जाता है, फिर एक प्रॉपर वे में अरेंज किया जाता है, देन आपसे मतलब लॉजिकल वे में अरेंज किया जाता है, सिंपल से कॉम्प्लेक्स वे में, और आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप उसे उसी वे में क्या करेंगे, अरेंज करेंगे, सीखेंगे, समझेंगे और फॉलो करेंगे। ठीक है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं रहता है। ठीक है, तो ये हो गए आपके different different types of training methods. I hope आपको ये सारे मेथड्स बहुत अच्छे तरीके से समझ में आए हैं। अगर कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। विद दैट अगर आपको 12th क्लास के Business Studies के नोट्स चाहिए तो उसके लिए आप व्हाट्सएप पे इंक्वायर कर सकते हैं। व्हाट्सएप का नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Mind you guys, notes paid रहने वाले हैं, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक का बटन दबा दीजिए, इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। That's it. Thank you so much for watching this video.